कैसे हो आप सब दोस्तों, आपका हमारे अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आप सभी के लिए ब्रेकिंग न्यूज़ लाकर एक बहुत ही बड़ी vacancy है, उसके बारे में हमसे चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करें। दोस्तों गृह रक्षा स्वयं सेवा नामांकन हेतु विज्ञप्ति, तो यहाँ पे vacancy निकाली गई। राजस्थान गृह रक्षा अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ की धारा दो के अंतर्गत प्रवेश प्रदेश में गृह रक्षा का गठन वर्णित है। होमगार्ड की जो है vacancy आई है दोस्तों, इसके अंदर कितने पदों पर हैं, तो यहाँ पे यहाँ पे लिखा हुआ है तीन हज़ार आठ सौ बयालीस पदों पर ये vacancy जारी की गई है। प्रावधान के अंतर्गत राजस्थान गृह रक्षा के विभिन्न जिला प्रशिक्षण केंद्रों एवं सीमा गृह रक्षा दल की बटालियन की कंपनियों में स्वयं सेवकों के तीन हज़ार आठ सौ बयालीस रिक्त पदों पर नामांकन के लिए योग्य अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। ये आवेदन पत्र इस विज्ञप्ति के विभागीय वेबसाइट तथा समाचार पत्र में प्रकाशित होने के बाद दिनांक बारह एक दो हज़ार तेईस रात्रि से भरा जाना शुरू होकर ग्यारह दो दो हज़ार तेईस तक भरे जा सकेंगे। यानी बारह जनवरी से आपके ऑनलाइन आवेदन है और ग्यारह फरवरी तक इसके ऑनलाइन आवेदन भरे जाएंगे। ठीक है दोस्तों, नामांकन प्रक्रिया प्रारंभ करने, प्रवेश पत्र जारी करने के संबंध में सूचना प्रत्यक्ष से समाचार पत्रों विभागीय वेबसाइट पर उपलब्ध करा दी जाएगी। नामांकन प्रक्रिया के दौरान राज्य सरकार द्वारा जारी किए जाने वाले आदेश, परिपत्र या नियमों में किसी प्रकार के संशोधन तत्समय प्रभावी रहेंगे। आवेदकों को सलाह दी जाती है कि ऑनलाइन आवेदन की अंतिम दिनांक का इंतजार किए बिना समय सीमा में ऑनलाइन आवेदन करें। आवेदन की प्रक्रिया जो है ऑनलाइन होगी। एस ओ I D के माध्यम से इसका ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। किसी भी आवेदक द्वारा ऑनलाइन आवेदन फार्म भरना निम्नानुसार भरा जा सकता है। स्वयं के स्तर पर अभ्यर्थी अपने स्तर पर अथवा अन्य एजेंसी, साइबर कैफे या मित्र के माध्यम से आप इस पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसका जो है नेट बैंकिंग, इस स्थिति में परीक्षा शुल्क नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड के माध्यम से जमा कराना होगा या फिर ई मित्र के माध्यम से आप यहाँ पर जमा करवा सकते हैं। हाथ से द्वारा भरे गए ऑनलाइन, हाथ से भरे गए आवेदन यानी हार्ड कॉपी के रूप में किसी भी प्रकार के आवेदन पत्र विभाग के द्वारा स्वीकार नहीं किया जाएगा। परीक्षा शुल्क जमा कराने के उपरांत आवेदक द्वारा आवेदन पत्र में भरे गए ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर सूचना उपलब्ध कराई जाएगी। इसका अर्थ है कि इसका आवेदन पत्र जमा हो गया, मतलब आपके द्वारा जो भरे जाएंगे, जो फॉर्म भरा जाएगा उसका जो आपको ईमेल पे आपको मेल आ जाएगा और आपके जो मोबाइल नंबर है उस पर सूचना जारी हो जाएगी कि आपका फॉर्म जो है जमा हो गया। अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन पत्र में फ़ोटो अपलोड करने के लिए स्पष्ट एवं हाल ही में खींची गई नवीनतम रंगीन पासपोर्ट साइज की जो फोटो है जिस पर विज्ञप्ति जारी होने की दिनांक अथवा इसके पश्चात की दिनांक अंकित हो तथा नमूना हस्ताक्षर साइज स्कैन हेतु ई मित्र कियोस्क पर साथ लाए। ध्यान रखा कि शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए जारी होने वाले प्रवेश पत्र पर भी आवेदन पत्र के समय अपलोड की गई फोटो ही की जाएगी। जी हाँ दोस्तों, जो आवेदन पत्र के अंदर जो आप जो फोटो लगाएंगे वही फ़ोटो आपके जो फिजिकल जो के अंदर जो एडमिट कार्ड जारी होगा वही फ़ोटो आपके उसके अंदर अपलोड होगी। ऑनलाइन आवेदन करने से पूर्व आवेदक से अपेक्षा की जाती है कि वो ऑनलाइन आवेदन करने परीक्षा शुल्क जमा कराने के संबंध में दिशा निर्देशों को सावधानी पूर्वक अध्ययन कर लें एवं ऑनलाइन आवेदन अंतिम रूप से भरे जाने के पूर्व उसकी प्रविष्टियों का प्रिंट आउट प्राप्त कर आश्वस्त दे कि सभी प्रिंट प्रविष्टियाँ सही एवं पूर्ण रूप से भरी गई है। मतलब अपना जो है आप जो भी आवेदन करोगे ना उसका आपका फॉर्म उसको आप चेक कर लेना, उसका प्रिंट लेकर कि जो अभी आपने डिटेल भरी है वो सही है कि नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो ये इस प्रकार जो है प्रेस नोट पूरा दिया गया है। परीक्षा शुल्क की बात करें, सामान्य अन्य पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थी ढाई सौ रुपये, अनुसूचित जाति जनजाति E W S M B C वर्ग के आवेदन के लिए दो सौ रुपये इसके अंदर शुल्क रखा है। शारीरिक दक्षता प्रवेश परीक्षा प्रवेश पत्र विभाग के द्वारा शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र ऑनलाइन ही जारी किए जाएंगे। डाक द्वारा कोई भी प्रवेश पत्र नहीं भेजा जाएगा। प्रवेश पत्र वेबसाइट पर उपलब्ध होने की सूचना वेबसाइट पर प्रकाशित की जाएगी। अभ्यर्थी अपना प्रवेश पत्र वेबसाइट पर एस एस I D से लॉगिन के पश्चात ही प्राप्त करें। ये जो है पोस्टों का विवरण है कंप्लीट। यहाँ पे तीन हज़ार पोस्टें हैं जो पूरी यहाँ पे दी गई है कि किस प्रकार ये पोस्ट है, पूरी यहाँ पे जानकारी आपको दी गई है। तो ये आप जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है आप उसको देख लेना, डाउनलोड कर लेना, वहाँ से आपको मिल जाएगा। ये होम गार्ड के वैकेंस vacancy है दोस्तों। नामांकन हेतु परीक्षा केंद्र गृह रक्षा स्वयंसेवकों के नामांकन हेतु चयन प्रक्रिया अप्रैल 2023 के प्रथम सप्ताह में आयोजित किए जाने की संभावना है। जो विभाग द्वारा उक्त नामांकन प्रक्रिया की कार्यवाही शारीरिक दक्षता, शारीरिक मापतौल परीक्षा एवं दस्तावेज सत्यापन इत्यादि प्रारंभ करने की सूचना का प्रकाशन समाचार पत्र एवं विभाग की वेबसाइट पर परीक्षा प्रारंभ करने की तिथि से पंद्रह दिवस पूर्व दिया जाएगा। विभाग द्वारा प्रत्येक अभ्यर्थी को नामांकन चयन हेतु कम से कम सात दिवस पूर्व प्रवेश पत्र जारी किया जाएगा, जिसमें परीक्षा का केंद्र, नाम, स्थान, दिनांक, मय समय का उल्लेख होगा। ये सूचना अभ्यर्थी को उनके ईमेल, मोबाइल के माध्यम से मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, आरक्षण जो है आपका अनुसूचित जाति को सोलह प्रतिशत, अनुसूचित जनजाति बारह प्रतिशत, अन्य पिछड़ा वर्ग इक्कीस प्रतिशत, आर्थिक रूप से कमजोर दस प्रतिशत, एम बी सी को यहाँ पाँच प्रतिशत। बाकी डिटेल आप ये पढ़ लेना, थोड़ा नोटिफिकेशन आप डाउनलोड करिए क्योंकि जो है सत्रह पेज की पीडीएफ है, काफ़ी लंबा है। इसके अंदर जो मेन मेन पॉइंट है वो आपको मैं बता देता हूँ। यहाँ पे दिया गया है टीएसपी क्षेत्र के अनुसूचित जाति, जनजाति एवं शहरी आदिम जाति के लिए भी इंपॉर्टेंट नोटिस दिया गया है। आप यहाँ पे इसको पढ़ लेना दोस्तों, इसको मैं थोड़ा पढ़ के सुना देता हूँ। राज्य सरकार की अधिसूचना के प्रावधान अनुसार जिन क्षेत्रों को ट्राइबल सब प्लान के एरिया के अंतर्गत सम्मिलित किया गया है के पदों को अनुसूचित जनजाति हेतु पैंतालीस प्रतिशत एवं अनुसूचित जाति तो पाँच प्रतिशत तथा शेष पचास प्रतिशत अनारक्षित पद केवल स्थानीय अभ्यर्थियों के लिए आरक्षित रहेंगे। इन क्षेत्रों में अन्य पिछड़ा वर्ग एवं एमबीसी वर्ग के लिए आरक्षण शून्य रहेगा।
इसके अंदर मानदेय जो ये क्या रहेगा इसके बारे में बताया गया था। ठीक है दोस्तों, नामांकन हेतु पात्रता योग्यता छूट अयोग्यता। शहरी ग्रामीण गृह रक्षा के अभ्यर्थी को निवास संबंधी योग्यता हेतु जिस गृह रक्षा प्रशिक्षण केंद्र उपकेंद्र की रिक्तियों के विरुद्ध आवेदन किया गया है आवेदन किया गया है उस जिले में निवास करने का तहसील द्वारा जारी मूल प्रमाण पत्र। सीमा गृह रक्षा के अभ्यर्थियों को निवास संबंधी योग्यता। जिस सीमा गृह रक्षा दल की कंपनियों के रिक्तियों के विरुद्ध आवेदन किया गया है उस कंपनी मुख्यालय में 25 किलोमीटर की परिधि में आने वाले समस्त ग्राम पंचायत मुख्यालयों के अधीन राजस्व ग्राम में निवास करने का तहसीलदार द्वारा जारी मूल पत्र। न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता मान्यता स्कूल प्राप्त स्कूल से आठवीं उत्तीर्ण आयु सीमा आपके लिए दी गई है। एक एक दो हज़ार तेईस को अठारह वर्ष से कम तैंतीस वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए, अर्थात आवेदक आवेदिका का जन्म एक एक दो हज़ार पाँच के बाद तथा एक एक उन्नीस सौ अट्ठासी से पूर्व का ना हो। शारीरिक मापदंड फिजिकल के लिए आपके दिया गया है मापदंड। न्यूनतम ऊंचाई पुरुषों की एक सौ अड़सठ, महिला एक सौ बावन। बारह जिले के शहरी हेतु एक सौ साठ सेमी पुरुष है और 145 जो है महिलाओं का है। सीना केवल पुरुषों के लिए बिना फुलाए इक्यासी सेंटीमीटर, फुलाने पर छियासी सेमी। सीने का कम से कम फुलाव पाँच सेमी, महिलाओं के लिए लागू नहीं है। बिना फुलाए ये शहरी जनजाति के जो है बारह जिले के उनके बिना फुलाए चौहत्तर सेमी, फुलाने पर सेवेंटी नाइन सेंटीमीटर। सीने का कम से कम फुलाव फाइव सेंटीमीटर होना चाहिए, महिलाओं के लिए लागू नहीं है। और वजन महिलाओं के लिए लागू नहीं है, वजन केवल महिलाओं के लिए है दोस्तों, पुरुषों के लिए लागू नहीं है। महिलाओं का वजन सैंतालीस पॉइंट पाँच किलोग्राम और पुरुषों के लिए भी लागू नहीं है। इसके अंदर तियालीस किलोग्राम यहाँ पे महिलाओं के लिए। अनुसूचित जाति जनजाति के अभ्यर्थी उपरोक्त मापदंडों में उपलब्ध नहीं हो पा रहे हैं तो न्यूनतम लंबाई शून्य की न्यूनतम माप में पाँच सेंटीमीटर की छूट दी जा सकती है, किंतु पाँच सेमी से न फुलाई जाने की अनिवार्यता रहेगी। चिकित्सक के मापदंडता यहाँ पे दी गई है। यहाँ पे आप जो नोटिफिकेशन है उसके अंदर देख लेना, प्रेस नोट में आप पूरा ये। नामांकन के लिए अयोग्यता किसी भी ऐसे पुरुष महिला उम्मीदवार जिसके एक से अधिक जीवित पति पत्नी हो नामांकन के लिए पात्र नहीं होगा। शादीशुदा अभ्यर्थी के लिए नामांकन के लिए विवाह पंजीयन प्रमाण पत्र पेश करना अनिवार्य होगा। पंजीयन प्रमाण पत्र पेश नहीं करने पर अभ्यर्थी को अयोग्य माना जाएगा। किसी भी विवाहित अभ्यर्थी को नामांकन के लिए पात्र नहीं माना जाएगा यदि उसने अपना विवाह के समय दहेज स्वीकार किया हो। तो यहाँ पे जो है थोड़ा ये नोटिफिकेशन दिया गया है पूरा, इसको आप देख लेना। चयन प्रक्रिया के बारे में दिया गया है, पंजीकरण एवं प्रमाण पत्रों की जांच। नामांकन प्रक्रिया के लिए अभ्यर्थी निर्धारित परीक्षा स्थल पर निम्नांकित मूल प्रमाण पत्र जो भी लागू है उनकी स्वयं प्रमाणित सेल्फ अटेस्टेड एक प्रतिलिपि सहित निर्धारित दिनांक एवं समय पर उपस्थित होंगे। शैक्षणिक योग्यता के प्रमाण पत्र, संबंधित जिले का मूल निवास प्रमाण पत्र, आयु प्रमाण पत्र यदि शैक्षणिक योग्यता प्रमाण पत्र में आयु अंकित नहीं है तो विशेष योग्यता संबंधित प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, अनुसूचित जाति, जनजाति, ओबीसी, एमबीसी, ईडब्ल्यूएस से संबंधित प्रमाण पत्र जो सक्षम प्राधिकारी द्वारा जारी किया गया। जनजाति क्षेत्र, टीएसपी एवं शहरिया क्षेत्र में संबंधित प्रमाण पत्र यदि लागू हो तो महिला विधवा के मामले में अपनी पति की मृत्यु का एवं विच्छेदनीय विवाह के मामले में विवाह विच्छेद का सक्षम प्राधिकारी द्वारा जारी प्रमाण पत्र, भूतपूर्व सैनिक का सक्षम अधिकारी द्वारा सेवानिवृत्ति प्रमाण पत्र, शारीरिक दक्षता परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु राजकीय चिकित्सक में शारीरिक रूप से योग्य होने का प्रमाण पत्र। आवेदक से संबंधित सूचना के लिए विभाग द्वारा चयन उपरांत निर्धारित आवेदन पत्र भरवाया जाएगा, जिसके चिपकाने के लिए स्वयं के दो चार पॉइंट पाँच इंटू तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर का रंगीन फोटो होना चाहिए। पंजीकरण के समय अभ्यर्थी के आवेदन में लगाए गए फोटो एवं हस्ताक्षर का मिलान उपरोक्त वर्णित प्रमाण पत्रों की जांच की जाएगी। प्रथम चरण शारीरिक दक्षता परीक्षा होगी दोस्तों, इसका मापदंड है पुरुष वर्ग में आपके सौ एक हज़ार मीटर की दौड़ होगी, तीन मिनट तीस सेकंड तक पंद्रह अंक, तीन मिनट पैंतालीस सेकंड तक दस अंक, चार मिनट तक पाँच अंक, चार मिनट से अधिक तो जीरो अंक, ठीक है, अधिकतम पंद्रह अंक है। महिलाओं के लिए आठ सौ मीटर की दौड़ होगी, तीन मिनट तीस सेकंड के पंद्रह अंक, तीन मिनट पचास सेकंड के दस अंक, चार मिनट दस सेकंड के पाँच अंक। पुरुष वर्ग में चिनअप दस चिनअप दस अंक के, सात चिनअप सात अंक, पाँच चिनअप पाँच अंक, पाँच चिनअप से कम जीरो अंक। महिलाओं के अंदर गोला फेंक सोलह फीट दस अंक, पंद्रह फीट सात अंक, चौदह फीट पाँच अंक, चौदह फीट से कम जीरो अंक। तो यहाँ पे जो फिजिकल के लिए यहाँ पे दी गई है पूरा जो कंप्लीट जानकारी आप देख सकते हैं। द्वितीय चरण में शारीरिक मापतोल परीक्षण होगा। गृह रक्षा विभाग के नामांकन बोर्ड द्वारा जारी अभ्यर्थियों का शारीरिक मापतोल का परीक्षण किया जाएगा। नामांकन बोर्ड में उपस्थित समस्त समस्त अभ्यर्थियों को उनके मापतोल से अवगत कराया जाएगा। शारीरिक मापतोल में अयोग्य अभ्यर्थी निर्धारित फीस राशि पाँच सौ रुपये जमा कराकर शारीरिक मापतोल परीक्षण बोर्ड के अध्यक्ष को एक बार अपील कर सकेंगे। चयन बोर्ड अध्यक्ष एवं राजकीय चिकित्सक की उपस्थिति में पुनः उक्त अभ्यर्थी का परीक्षण किया जाएगा। तृतीय चरण है बीस अंक का है। नेशनल कैडर कोर एनसीसी के प्रमाण ए प्रमाण पत्र के दो अंक, बी के चार अंक, सी के छः अंक। कंप्यूटर शिक्षा हेतु आरएससीआईटी का आपके द्वारा प्रमाण पत्र होना चाहिए दोस्तों। Electrician, fitter, plumber, welding, motor गाड़ी, mechanical, diesel mechanical, carpenter, painter, fire technology आदि के डिप्लोमा का प्रमाण पत्र हो तो तीन अंक आपके लिए। खेलों में प्रतिभागी होने का उपयुक्त प्रमाण पत्र चार अंक, स्काउट प्रमाण पत्र चार अंक।
हल्का भारी मोटर वाहन चालक चार अंक, भारी का चार, हल्का के दो। बाकी जो आपके नोटिफिकेशन जो है पूरा दिया गया है। चतुर्थ जो चरण है मौखिक व्यक्तिगत परीक्षण होगा। शारीरिक दक्षता पच्चीस अंक की, विशेष योग्यता बीस अंक, मौखिक व्यक्तित्व परीक्षण पाँच अंक, टोटल अंकों का पचास अंक है। चयन सूची नामांकन प्रक्रिया के अंतिम चरण में उपलब्ध अभ्यर्थियों को उपरोक्त वर्णित शारीरिक दक्षता परीक्षण, विशेष योग्यता एवं मौखिक व्यक्तित्व परीक्षण में अंक दिए जाएंगे तथा मेरिट योग्यता सूची तैयार की जाएगी। इस प्रकार तैयार योग्यता सूची में रिक्तियों के अनुरूप राज्य सरकार के नियमों के अंतर्गत प्रदत्त आरक्षण प्रावधानों के अनुसार वर्गवार चयन सूची तैयार की जाएगी। चयन बोर्ड द्वारा मेरिट सूची तैयार करने पर समय करते समय समान प्राप्तांकों के मामले में अधिक आयु वाले अभ्यर्थी को वरीयता दी जाएगी। इसी प्रकार प्राप्तांक व आयु समान होने पर अधिक शैक्षणिक योग्यता प्राप्त अभ्यर्थी को वरीयता दी जाएगी तथा शैक्षणिक योग्यता भी समान होने पर विशेष योग्यता अंकों के आधार पर वरीयता दी जाएगी। यदि तत्पश्चात भी प्राप्तांक समान रहते हैं तो उनका नाम मेरिट में अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार रखा जाएगा। तो ये कंप्लीट नोटिफिकेशन दिया गया है दोस्तों। होम गार्ड की जो है वैकेंसी जारी की गई है। इसके ऑनलाइन आवेदन आपको बता दिए मैंने, बारह तारीख से स्टार्ट हो जाएंगे। तीन हज़ार आठ सौ बयालीस पदों पर ये वैकेंसी है। जो भी अभ्यर्थी आवेदन करना चाहते हैं वो आवेदन कर सकते हैं। इसके अंदर दोस्तों बारह तारीख में ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो जाएंगे। ग्यारह फरवरी तक ऑनलाइन आवेदन पत्र भरे जाएंगे। चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को जरूर लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।